आज हम ध्रुवस्वामिनी, जो कि जयशंकर प्रसाद का अत्यंत प्रसिद्ध नाटक है, उसमें जो उन्होंने राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक चेतना को अभिव्यक्ति प्रदान की है उसका अध्ययन करेंगे। तो आज का टॉपिक है ध्रुवस्वामिनी में राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक चेतना। ध्रुवस्वामिनी जयशंकर प्रसाद जी की अत्यंत प्रसिद्ध कृति है, प्रसिद्ध नाटक है जो उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इसके पिछले एपिसोड में मैंने इसके कथा वस्तु और इसके नाट्य शिल्प पर विचार किया था, इसकी अभिनेता के ऊपर विचार किया था, तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखें। और एक बात मैं बताना भूल गया था कि मेरे जितने भी वीडियोस हैं, जितने भी लेक्चर्स हैं, उसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है। तो आप जो भी मेरे लेक्चर्स हैं, वीडियोस हैं, उसको यदि आप देखते हैं तो आप जो उसका नोट्स है उसको पीडीएफ से आप हमेशा डाउनलोड कर लिया करिए। नमस्कार, मैं भूपेंद्र पांडे हिंदी चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताया करिए कि मेरा यह प्रयास आप लोगों को कैसा लग रहा है, और साथ ही मेरे वीडियोस को शेयर भी करें और लाइक भी करें। धन्यवाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्रुवस्वामिनी जयशंकर प्रसाद में राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक चेतना, यह प्रश्न प्राय परीक्षा में पूछा जाता है। और ये जो ध्रुवस्वामिनी से संबंधित जितने भी पांच साल में प्रश्न आए हुए होंगे किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में या फिर किसी भी कॉलेजेस के एग्जाम्स में, तो उसको आप जरूर तैयार करें। परीक्षा की तैयारी का सबसे अच्छा तरीका होता है कि पिछले पांच साल में जो लेटेस्ट जो क्वेश्चंस आए हुए हैं इस पर्टिकुलर नाटक से, तो उसको आप जरूर तैयार किया करिए हमेशा। तो आज हम देखते हैं संक्षेप में, बहुमुखी प्रतिभा संपन्न श्री जयशंकर प्रसाद हिंदी के सर्वश्रेष्ठ नाटककार माने जाते हैं। ध्रुवस्वामिनी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में उनकी बहुचर्चित नाट्यकृति है जो उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, जिसकी कथा वस्तु गुप्त वंश के यशस्वी सम्राट समुद्रगुप्त के पुत्र चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के काल से संबंधित है। आपने नाम सुना होगा, समुद्रगुप्त नाम के बहुत महान शासक हुए हैं भारतीय इतिहास में, जिन्हें भारतीय नेपोलियन कहा जाता है। उनके दो पुत्र थे। बड़ा पुत्र था रामगुप्त, जो कि बहुत ही व्यसनी और विलासी और शराबी इस टाइप का था, अनैतिक व्यक्ति था। और दूसरा पुत्र था उनका चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसे हम भारतीय इतिहास में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से जानते हैं। तो यह चंद्रगुप्त द्वितीय अर्थात विक्रमादित्य के काल से संबंधित है। ध्रुवस्वामिनी नाटक में प्रसाद जी ने राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक चेतना का उत्कृष्ट स्वरूप प्रस्तुत किया है। आपको पता है कि जिस समय यह नाटक प्रकाशित हुआ उस समय भारत परतंत्र था, गुलामी की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था। तब भारतीयों में अपने इतिहास, अपनी संस्कृति और अपनी परंपरा के प्रति स्वाभिमान और गौरव और अस्मिता की भावना जागृत करने के लिए उन्होंने यह उपन्यास लिखा था और इसमें राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक चेतना का उत्कृष्ट रूप प्रस्तुत किया गया है।
इतिहास से कथावस्तु का आधार ग्रहण करते हुए वे अतीत के पट पर वर्तमान का चित्रण प्रस्तुत करने में सिद्धहस्त नाट्यशिल्पी माने जाते हैं। जयशंकर प्रसाद भारत के सर्वश्रेष्ठ नाटककार हैं और इनकी विशेषता किसमें है कि इतिहास से पृष्ठभूमि उठाते हुए, बैकग्राउंड लेते हुए, इतिहास से प्लॉट लेते हुए, कथानक लेते हुए वे क्या करते हैं, अतीत के पट पर, मतलब जो कैनवास है जिस पर हम चित्र बनाते हैं, तो अतीत के कैनवास पर वर्तमान का चित्रण करने में सिद्धहस्त नाट्यशिल्पी माने जाते हैं। मतलब पृष्ठभूमि वो अतीत से उठाते हैं, उनका जो कैनवास है, जो पृष्ठभूमि है, जो कथानक है, वह अतीत से तो लिया गया है, लेकिन वह वर्तमान से भी संबंधित है। और मतलब भारतीय जो हमारी गौरव है, जो इतिहास है, जो बहुत ही गौरवशाली इतिहास रहा है हमें, हमारा जो इतिहास रहा है, उसको वर्तमान में जो गुलामी की बेड़ियों से जकड़े हुए जो भारतीय हैं, उनमें यह भावना जगाने के लिए कि तुम अपने मन से पराजय स्वीकार मत करो, क्योंकि तुम्हारा इतिहास जो है बहुत ही गौरवशाली रहा है, हमारी परंपरा बहुत ही उत्कृष्ट रही है, हमारी सांस्कृतिक चेतना बहुत ही उत्कृष्ट रही है। तो मतलब पृष्ठभूमि कहाँ से लेते हैं, इतिहास से लेते हैं, लेकिन उसको रिलेट करते हैं हमारे वर्तमान समय से। प्रसाद जी भारत के अतीत गौरव एवं महत्ता को प्रस्तुत करने के साथ साथ भारतीय संस्कृति के मूल तत्वों का समावेश भी पात्रों एवं घटनाओं के माध्यम से अपने नाटकों में करते रहे। मतलब जयशंकर प्रसाद जी ने जितने भी नाटक लिखे उसमें उन्होंने अतीत के गौरव और अतीत के महत्व को प्रतिपादित किया, परिलक्षित किया और साथ ही साथ भारतीय संस्कृति के जो मूल तत्व हैं, जो हमारी भारतीय संस्कृति है उसके जो मूल तत्व हैं, उसका भी समावेश अपने पात्रों और घटनाओं में करते हैं। तो क्या क्या भारत के मूल तत्व हैं देखते हैं भारतीय संस्कृति के। भारतीय मनीषियों विद्वानों ने संस्कृति के जो मूल तत्व, भारतीय संस्कृति के क्या क्या मूल तत्व हैं भारतीय मनीषियों या विद्वानों ने बताया हुआ है। पहला है आध्यात्मिकता, आध्यात्मिक है भारतीय लोग। दूसरा है शरणागत वत्सलता, मतलब शरण में आए हुए को प्रेम से स्थान देना। यदि कोई हमारे शरण में आ जाता है तो उसको बहुत ही, जो भारतीय लोग हैं, जो रिफ्यूजीज जो आते हैं, शरणार्थी जो आते हैं भारत में, उनको बहुत ही प्रेम से यहाँ पर शरण दिया जाता है। जैसे भगवान राम ने उसमें रामचरितमानस में विभीषण को शरण दिया था, यह जानते हुए भी कि विभीषण जो है उस उनके शत्रु रावण का भाई है, फिर भी जब वो शरणागत होता है भगवान राम के, तब भगवान राम ने उन्हें बहुत ही प्रेम से अपने बगल में बैठाया और साथ ही उन्होंने उसे शरण भी दिया। तो भारतीय जो संस्कृति है वह है शरणागत वत्सल है। नारी के प्रति सम्मान, नारी के प्रति हमेशा से सम्मान का भाव रहा है भारतीय संस्कृति में। उदात्त अथवा महान है ना, उदात्त अथवा श्रेष्ठ मानव मूल्य, हमारे जो मानव मूल्य हैं, वैल्यूज हैं, जो हमारे ह्यूमन वैल्यूज हैं, वे बहुत ही महान हैं, बहुत ही श्रेष्ठ हैं। शौर्य एवं पराक्रम, भारतीय इतिहास शौर्य एवं पराक्रम से भरा हुआ है आदि निर्धारित किए हैं। मतलब जो भारतीय विद्वानों ने बताया कि भारतीय संस्कृति में की ये सारी विशेषताएं हैं, वे, वे प्रसाद के नाटकों में सर्वत्र दिखाई देते हैं और यह सारी विशेषताएं जयशंकर प्रसाद जी की नाटकों में सब जगह दिखाई देते हैं।
प्रसाद जी ने ध्रुवस्वामिनी में विवाह की समस्या पर गंभीर विचार किया है। यदि किसी नारी का विवाह उसकी इच्छा के विरुद्ध किसी क्रूर, क्रूर मतलब जो हमेशा मारपीट करता है उसके साथ क्रूरता करता है, मद्यप मतलब होता है शराबी, क्लीव मतलब होता है कायर, डरपोक या नपुंसक, इंपोर्टेंट, कायर व्यक्ति से हो जाए और वह अपनी पत्नी को क्रीत दासी की भांति किसी अन्य पुरुष को उपहार में दे दे। क्रीत दासी मतलब खरीदी हुई दासी। उस समय दासियों को खरीदा और बेचा जाता था, दा, दास प्रथा भी उस समय शायद विद्यमान थी समाज में। तो मतलब यदि कोई महिला है उसका विवाह ऐसे व्यक्ति के साथ हो जाता है जो अत्यंत क्रूर है, शराबी है और कायर है, डरपोक है, नपुंसक है, और वह अपनी पत्नी को कैसे व्यवहार करता है, मतलब खरीदी हुई दासी की तरह व्यवहार करता है और अपनी पत्नी को किसी दूसरे व्यक्ति को दे देता है, यह विवाह की समस्या है। तो भी क्या ऐसी नारी उस पुरुष को अपना पति मानती रहे? तो क्या ऐसी परिस्थितियों में भी क्या वह महिला बाध्य है कि वह उसको पति के रूप में स्वीकार करती रहे, उसके साथ पत्नी की तरह रहे, है ना, और पति मानती रहे? इस प्रश्न को प्रसाद जी ने ध्रुवस्वामिनी के माध्यम से उठाया गया। मतलब आज हमारे वर्तमान समाज में भी आपने देखा होगा, कोर्ट कचहरी और न्यायालय में कई मामले ऐसे जाते हैं कि महिला अपने पति से तलाक चाहती है। और महिला अपने पति से तलाक क्यों चाहती है? या तो उसका पति शराबी है, शराब पीकर मारपीट करता है, या फिर जुआड़ी है, या फिर डरपोक है, या फिर इम्पोर्टेंट है, नपुंसक है। तो क्या ऐसी परिस्थिति में उसको कोर्ट के द्वारा तलाक मंजूर किया जाना चाहिए? तो इस प्रश्न को उन्होंने उठाया है। तो यह भले ही ऐतिहासिक प्रश्न है, लेकिन आज भी यह प्रश्न समकालीन सभ्यता में आज भी यह विद्यमान है, यह प्रश्न, यह समस्या। रामगुप्त ने बलपूर्वक उससे विवाह किया है। वैवाहिक उत्तरदायित्व को एक पति के कर्तव्य को भली भांति नहीं निभाता और शकराज के मांगने पर ध्रुवस्वामिनी को उपहार में देने को तत्पर हो जाता है। वास्तव में जो ध्रुवस्वामिनी का विवाह है वह रामगुप्त के छोटे भाई चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के साथ तय हुआ था, वो उनका मंगेतर था। लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी बनी कि रामगुप्त ने उससे विवाह कर लिया और वह अपने पति का जो उत्तरदायित्व होता है उसको निभाने में असमर्थ है। मतलब वह क्रूर है और शराबी है और जो बाकी चीजें बताया है वो सब है। और शकराज के मांगने पर शकराज के साथ उसका युद्ध चल रहा है। इसका आप मेरे पुराने वीडियोस में देखेंगे, मैंने पूरे प्लाट और कथा वस्तु को डिस्कस किया है। तो जब शकराज शकराज जो है उस पर आक्रमण कर देता है रामगुप्त के राज्य पर, तो रामगुप्त अपनी जान बचाने के लिए उसके साथ संधि करता है शकराज के साथ कि मैं अपनी पत्नी को तुम्हें दे दूंगा। शकराज उसकी पत्नी को मांगता है कि तुम अपनी पत्नी को मुझे दोगे तो मैं तुम्हारी हत्या नहीं करूंगा और तुमको स्वतंत्र कर दूंगा। तो शकराज के मांगने पर ध्रुवस्वामिनी को उपहार के रूप में देने को तत्पर हो जाता है। जब ध्रुवस्वामिनी उसे अपनी रक्षा करने तथा अपनी कुल मर्यादा को बचाने की करुण प्रार्थना करती है तो ऐसा करने से इंकार कर देता है। तो ध्रुवस्वामिनी जब अपने पति रामगुप्त से बार बार रिक्वेस्ट करती है, अनुनय विनय करती है कि प्लीज मुझे वहां पर मत भेजो शकराज के पास, लेकिन वह मानने से इंकार कर देता है। तो उसके पास अपनी इज्जत, अपनी मर्यादा बचाने का कोई रास्ता नजर नहीं आता ध्रुवस्वामिनी के पास।
ऐसे व्यक्ति को ध्रुवस्वामिनी अपना पति मानने से इनकार कर देती है। वो बोलती है you are no more my husband, है ना। वह बोलती है कि आज से आप मेरे पति नहीं हो, मैं आपको पति नहीं मानती। और पुरोहित भी धर्म सभा में यही व्यवस्था देता है कि अब ध्रुवस्वामिनी पर रामगुप्त का कोई अधिकार नहीं है। तो वहां का जो कोर्ट होता था, उसमें जो कोर्ट होता था वो जो पुरोहितों का स्थान बहुत ही ऊंचा था, ब्राह्मणों का स्थान बहुत ऊंचा था, एक धर्म सभा हुआ करती थी, मतलब ये उनका लोकल कोर्ट हुआ करता था। कोर्ट ने भी बोला ठीक है, तुमको डिवोर्स की अनुमति दी जाती है। तो ध्रुवस्वामिनी पर रामगुप्त का कोई अधिकार नहीं है, डिवोर्स हो जाता है। चंद्रगुप्त नारी की मर्यादा का रक्षक है। तो इसके पहले क्या होता है, कोर्ट के डिवोर्स होने के पहले क्या होता है, चंद्रगुप्त क्या है, नारी की मर्यादा का रक्षक है। चंद्रगुप्त यहाँ पर उसका देवर है ऑफिशियली। जब ध्रुवस्वामिनी अपने सतीत्व को खतरे में देखती है, मतलब जब श, जब शकराज को देने के लिए रामगुप्त रामगुप्त जब तैयार हो जाता है कि वह ध्रुवस्वामिनी को शकराज को दे देगा, तब ध्रुवस्वामिनी अपने सतीत्व को खतरे में देखती है, तो आत्महत्या करके अपनी मर्यादा बचाना चाहती है। तो उस समय जो नारियां थी अपने सतीत्व को बचाने के लिए, अपनी मर्यादा को बचाने के लिए, अपनी इज्जत को बचाने बचाने के लिए क्या करती थी, उस समय दाह संस्कार करके कुछ भी करके आत्महत्या कर लेती थी, स्वयं को जलाकर या कुछ भी करके आत्महत्या कर लेती थी उस समय। तो जब वो अपने सतीत्व को खतरे में देखती है, सती धर्म को वह खतरे में देखती है, तो वह आत्महत्या करके अपनी मर्यादा बचाना चाहती है। इस अवसर पर चंद्रगुप्त उसका सहायक बनकर आता है। तो पहले उसकी शादी निर्धारित हुई थी इसके साथ, चंद्रगुप्त के साथ, चंद्रगुप्त की मंगेतर थी वो। तो इस समय क्या है, चंद्रगुप्त उसका देवर है, तो वो वहां पर सहायक बनकर आता है और बोलता है कि नहीं, तुम आत्महत्या मत करो। और शक दुर्ग में ध्रुवस्वामिनी के साथ जाकर शकराज को मार डालता है। जो चंद्रगुप्त वहां पर आता है उसको आत्महत्या करने से रोकता है ध्रुवस्वामिनी को, और एक पालकी में बैठकर ध्रुवस्वामिनी के साथ, वो भी महिला के वेश में, शकराज के दुर्ग में चला जाता है और शकराज को समाप्त कर देता है, मार देता है। इसमें कोमा नाम की कोमा ध्रुवस्वामिनी नाटक की एक काल्पनिक पात्र है। बहुत से प्रतियोगी परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा गया है, खासकर यू जी सी नेट और जे आर एफ में। यू जी सी नेट की जो परीक्षा होती है उसमें कि कोमा किस नाटक की काल्पनिक पात्र है या कोमा कौन है, तो यह ध्रुवस्वामिनी नाटक की एक काल्पनिक पात्र है, वास्तव में यह ऐतिहासिक पात्र नहीं है। कोमा भले ही एक काल्पनिक पात्र हो, किंतु वह एक आदर्श प्रेमिका के रूप में दर्शकों पर अपनी अमिट छाप छोड़ती है। आदर्श प्रेमिका के रूप में उसका यहाँ पर उल्लेख किया गया है। वह शकराज की इस मांग से सहमत नहीं है जिसमें उसने ध्रुवस्वामिनी को राजनीतिक प्रतिशोध या बदला लेने के लिए उपहार के रूप में मांगा है। जब शकराज जो रामगुप्त है उससे कहता है कि नहीं, तुम मुझे अपनी पत्नी को सौंप दो, ध्रुवस्वामिनी को मुझे सौंप दो, तब यह कोमा उसका विरोध करते हुए कहती है कि ये राजनीतिक प्रतिशोध के लिए, राजनीतिक रूप से किसी बदला लेने के लिए किसी महिला के सतीत्व को दांव पर नहीं लगाया लगाया जाना चाहिए, उसकी इज्जत को, उसकी अस्मिता को दांव पर नहीं लगाया जाना चाहिए, सिर्फ राजनीतिक तुष्टिकरण के लिए या राजनीतिक रूप से बदला लेने के लिए।
वह कहती है किंतु राजनीति का प्रतिशोध मतलब राजनीति का बदला क्या एक नारी को कुचले बिना नहीं हो सकता? तो वह शकराज को कहती है कोमा कि आप क्यों उसको मांग रहे हो, आपको ध्रुव स्वामी को नहीं मांगना चाहिए। क्या राजनीति रूप से आप उनसे बदला लेना चाहते हैं तो कोई और तरीका नहीं है आपके पास कि केवल आपको उसको हासिल करना है और उसके सतीत्व धर्म को नष्ट करना है, यह वो कहती है। और कोमा के पिता मिहिर देव है। कोमा जो काल्पनिक पात्र है उनके पिता का नाम है मिहिर देव। वे भी शकराज को समझाते हुए कहते हैं। तो कोमा और शकराज जो है, कोमा और जो उनके पिता मिहिर देव है, शक शासक की ओर से है, उधर से है, अपोजिट पार्टी की तरफ से। तो कोमा के पिता का नाम है मिहिर देव। ये भी शकराज को समझाते हुए कहते हैं कि राजनीति में नीति से हाथ नहीं धो बैठना चाहिए। मतलब ठीक है, राजनीति अपनी जगह है, लेकिन किसी स्त्री की मर्यादा को, उसके सतीत्व को दांव पर नहीं लगाया जाना चाहिए और नीति का पालन किया जाना चाहिए। राजनीति ही मनुष्यों के लिए सब कुछ नहीं। ये ये जो लाल कलर में मैंने लिखा है उनका डायलॉग है ओरिजिनल। परीक्षा में जब भी आप नाटक का में कोई उत्तर अगर लिखते हैं तो इन पंक्तियों को आप कोट करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप इन पंक्तियों का वहां पर उल्लेख करते हैं तो आपको अंक बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं। तो क्या है, आपको जो पात्र हैं उनके कुछ जो डायलॉग्स हैं उनको जरूर वहां पर लिखना चाहिए। और प्रतियोगी परीक्षाओं में भी यह पूछा जाता है कि यह कथन किसने किससे कहा था। तो राजनीति ही मनुष्यों के लिए सब कुछ नहीं है, राजनीति के पीछे नीति से भी हाथ न धो बैठो, जिसका विश्व मानव के साथ व्यापक संबंध है संबंध है। तो यह उनका डायलॉग है कि राजनीति के लिए आप मर्यादा का पालन करना भी बहुत जरूरी है। नीति और मर्यादा का पालन होना चाहिए राजनीति में, और क्योंकि नीति और मर्यादा है, इनका संबंध क्या है, विश्व मानव के साथ है, सभी के साथ है। स्पष्ट है कि इसमें नैतिक मूल्यों पर अधिक बल दिया गया है। इस नाटक में नैतिक मूल्यों पर बल दिया गया है जो भारतीय संस्कृति का अविभाज्य अंग है। हमारे जो वैल्यूज हैं, ह्यूमन वैल्यूज हैं, उसको भारतीय संस्कृति में बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। इसका जयशंकर प्रसाद ने इसमें बहुत महत्व दिया है। प्रसाद की धारणा है कि नीति पथ पर चलने वाले पात्र अंततः अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेते हैं। मतलब जो नीतियों का पालन करते हैं, समाज की जो मान मर्यादा है उसका पालन करते हैं, जो समाज के नीति है ना, जो कानून है, जो व्यवस्था है, जो मर्यादा है, जो नियम कानून उनका पालन करते हैं, वे अंततः अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेते हैं। चंद्रगुप्त एवं ध्रुवस्वामिनी दोनों ही अंततः अपना लक्ष्य, चंद्रगुप्त एवं ध्रुवस्वामिनी दोनों को ही अंततः अपना लक्ष्य प्राप्त हो जाता है। मतलब उनका जो राष्ट्र है वह रामगुप्त से मुक्त हो जाता है और ये दोनों आपस में विवाह कर लेते हैं। तो ये दोनों अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेते हैं। पुरोहित को डराता एवं धमकाता हुआ रामगुप्त धर्म सभा में जब यह कहता है कि मूर्ख, तुझे मृत्यु का भय नहीं है, तब पुरोहित निर्भीक निर्भीक वाणी में कहता है। भले पुरोहितों का बहुत ज्यादा महत्व था उस समय, लेकिन रामगुप्त चूंकि उस समय राजा है तो वह बोलता है कि पुरोहित को, मूर्ख क्या तुझे मृत्यु का भय नहीं है, तू मेरे विरुद्ध तू निर्णय दे रहा है, है ना, मैं अभी तेरा वध करवा देता हूँ। तब पुरोहित निर्भीक वाणी में क्या कहता है, ये पुरोहित की वाणी एक्चुअल वर्ड वहां है जो उन्होंने कहा, ब्राह्मण केवल धर्म से भयभीत है, अन्य किसी भी शक्ति को वह तुच्छ समझता है, बेकार समझता है, फालतू समझता है। तुम्हारे बधिक मतलब जल्लाद या वध करने वाला व्यक्ति मुझे धार्मिक सत्य कहने से रोक नहीं सकते। ब्राह्मण बोलता है कि मैं सिर्फ धर्म से भयभीत, धर्म से भयभीत हूं, मेरी निष्ठा धर्म के प्रति है और इस धर्म के पालन करने में यदि मेरी जान भी चली जाती है तो मुझे उसकी परवाह नहीं है। तो जब ध्रुवस्वामिनी रामगुप्त को अपना पति मानने से इनकार कर देती है तो एक धर्म सभा या धर्म परिषद बुलाई जाती है। तो वहां जो पुरोहित होते हैं, जो विद्वान न्यायाधीश माने जाते थे उस समय, तो अपना निर्णय देते हुए वो कहते हैं कि जो गौरव से नष्ट हो, जिसका गौरव नष्ट हो चुका है, जो आचरण से पतित हो, जिसका आचरण पतित हो, है ना, शराबी हो या फिर व्यसनी हो, और जो कर्मों से राज किलबिसी क्लीव हो, मतलब भले ही राज परिवार में जिस व्यक्ति ने जन्म लिया है राजकुल का हो, लेकिन वह अपने कुल को कलंकित करता हो, अथवा क्लीव हो, मतलब कायर हो, डरपोक हो, नपुंसक हो, ऐसे रामगुप्त को ध्रुवस्वामिनी का पति कहलाने का अधिकार नहीं है। मतलब तलाक मंजूर करते हुए वे यह कहते हैं। पुरोहित स्पष्ट घोषणा करता है कि जिसे अपनी स्त्री को दूसरे की अंकगामिनी बनने के लिए भेजने में संकोच नहीं है, वह क्लीव नहीं तो और क्या है। मतलब जो पुरुष अपनी पत्नी को किसी दूसरे पुरुष के पास भेज देता है तो वह व्यक्ति नपुंसक नहीं है तो क्या है। मैं स्पष्ट कहता हूं कि धर्मशास्त्र रामगुप्त से ध्रुवस्वामिनी के मोक्ष की आज्ञा देता है। वो बोलते हैं, मतलब धर्मशास्त्र में यह उल्लेख है कि ऐसी परिस्थितियों में उस महिला को, उस स्त्री को तलाक, उसकी तलाक मंजूर किया जाना चाहिए, है ना, उसे मोक्ष दिया जाना चाहिए, डिवोर्स एक्सेप्ट किया जाना चाहिए। तो वह डिवोर्स की आज्ञा दे देते हैं, तलाक की, जिसे मोक्ष लिखा है जयशंकर प्रसाद जी ने। चंद्रगुप्त और ध्रुवस्वामिनी के रूप में प्रसाद जी ने दो ऐसे पात्र प्रस्तुत किए हैं जिनमें भारतीय संस्कृति मूर्तिमान अर्थात जीवंत या मूर्त हो, हो उठी है। मतलब चंद्रगुप्त और ध्रुवस्वामिनी का चित्रण उन्होंने बहुत ही उदात्त रूप में, श्रेष्ठ रूप में किया है और यह भारतीय मूल्यों, भारतीय संस्कृति का प्रतिनिधि के रूप में यहाँ उन्होंने उनको अभिव्यक्ति प्रदान किया है, उनको जीवंत किया है, उनको मूर्तिमान किया है। उनमें शील, सदाचार, विनम्रता, तेजस्विता, शौर्य, परोपकार, विवेकशीलता, नैतिकता, संयम जैसे वे सभी गुण विद्यमान हैं जो भारतीय संस्कृति के अंगभूत तत्व अर्थात बेसिक एलिमेंट्स माने गए हैं। मतलब इंडियन कल्चर के जो बेसिक एलिमेंट्स हैं, इंडियन वैल्यूज के, जो कल्चरल वैल्यूज हैं इंडियन के, भारतीय लोगों में जो सांस्कृतिक मूल्य हैं, जीवन मूल्य हैं, तो यह उनमें कूट कूट कर भरे हैं और इसका उन्होंने इस नाटक में बहुत ही अच्छे ढंग से उनको जीवंत किया है, मूर्तिमान किया है, इनके उनको अभिव्यक्ति प्रदान किया है। अपने संकट में कोई रक्षक न देखकर जब ध्रुवस्वामिनी आत्महत्या की ओर प्रवृत्त होती है, तब चंद्रगुप्त आत्महत्या को पाप बताता हुआ उसे रोकता है और कहता है कि देवी, जीवन विश्व की संपत्ति है, प्रमाद अर्थात पागलपन से, क्षणिक आवेश से या दुख की कठिनाइयों से उसे नष्ट करना ठीक तो नहीं है। जब जो रामगुप्त है अपनी पत्नी ध्रुवस्वामिनी को शकराज को देने के लिए तैयार हो जाता है, तो ध्रुवस्वामिनी स्वामिनी अपनी इज्जत बचाने के लिए, अपनी अस्मिता, अपने गौरव की रक्षा करने के लिए वह आत्महत्या करने वाली होती है। तो जब वह आत्महत्या करती रहती है, उसी समय उसके पहले ही चंद्रगुप्त आकर उसे बचा लेता है और वह कहता है कि यह जीवन विश्व की संपत्ति है, यह जीवन किसी एक व्यक्ति की तुम्हारी बस संपत्ति नहीं है, इससे बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं और किसी भी प्रकार के दुख या कठिनाई के कारण इसे नष्ट नहीं किया जाना चाहिए। मतलब क्षणिक उन्माद में आकर, पागलपन में आकर, क्षणिक आवेश में आकर हमें आत्महत्या नहीं करना चाहिए। जैसे कि आप देखते हैं कई छात्र प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करते रहते हैं या फिर यूनिवर्सिटी एग्जाम की तैयारी करते रहते हैं, कोई अच्छे अंक नहीं आते, कहीं पे चयन नहीं होता, तो क्षणिक आवेश में आकर आत्महत्या कर लेते हैं। लेकिन वास्तव में उनकी जिंदगी से उनके माता पिता, उनके परिवार के अन्य लोग भी जुड़े रहते हैं, उनके मित्र, उनके रिश्तेदार, उनके माता पिता, भाई बहन। तो यह एक संदेश भी है। मतलब समकालीन परिस्थितियों में आप देखेंगे कि क्षणिक उन्माद में आकर, आवेश में आकर जीवन को नष्ट नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे जीवन से बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं। तो यह आज की भी समस्या है। ध्रुवस्वामिनी नाटक में राष्ट्रीयता की भावना को भी अभिव्यक्ति मिली है। मतलब उस समय उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में जब यह नाटक प्रकाशित हुआ तब भारत परतंत्र था, तब उन्होंने राष्ट्रीयता की भावना जागृत करने के लिए भी इस नाटक को लिखा था। मंदाकिनी एक काल्पनिक पात्र है। प्रसाद जी ने उसे चंद्रगुप्त एवं रामगुप्त की बहन के रूप में कल्पित किया है, अर्थात अर्थात इसकी कल्पना की है। तो मंदाकिनी कोई ऐतिहासिक पात्र नहीं है, बल्कि उन्होंने उनकी कल्पना की उपज है। उन्होंने बोला कि मंदाकिनी जो है रामगुप्त और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की बहन है। उसके चरित्र के माध्यम से प्रसाद जी ने एक ऐसी भारतीय रमणी अर्थात भारतीय स्त्री की परिकल्पना की है, इमेजिनेशन किया है, जो राष्ट्रीयता की भावना से ओतप्रोत है। तो मंदाकिनी जो है, जो इनकी बहन है, वह राष्ट्रीयता की भावना से ओतप्रोत है। वह क्या कहती है? वह जानती है कि वीरता जब भागती है तब उसके पैरों से राजनीतिक छल छंद की धूल उड़ती है। मतलब कोई व्यक्ति अपनी वीरता से जो राजनीतिक छल प्रपंच है, छल कपट है, उनको धूल की तरह उड़ाता हुआ चला जाता है अपनी वीरता के माध्यम से। मंदाकिनी का मत है कि राष्ट्र और राष्ट्र के सम्मान की रक्षा के लिए प्रत्येक राष्ट्रवादी को प्राणपण से जूझना चाहिए, अर्थात जान की बाजी लगाना चाहिए। इस प्रकार जयशंकर प्रसाद ने मंदाकिनी के माध्यम से जो भारतीय हैं, भारतीय नवयुवक नवयुवतियां हैं, उनको यह संदेश दिया है कि तुमको अपने राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए, अपनी जान की बाजी लगाने के लिए, अपने प्राणों का उत्सर्ग करने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। वह साफ कहती है कि जो राजा अपने राष्ट्र की रक्षा करने में असमर्थ है उस राजा की रक्षा नहीं की जानी चाहिए। जहाँ पर जो राजा से तात्पर्य है रामगुप्त, रामगुप्त अपने राष्ट्र की रक्षा करने में असमर्थ नहीं है, इसलिए रामगुप्त की भी रक्षा नहीं की जानी चाहिए। मतलब रामगुप्त को किसी भी प्रकार का सहयोग प्रदान नहीं किया जाना चाहिए, यह उसका कहना है उनकी बहन का। जब चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी के सम्मान की रक्षा के लिए शक दुर्ग में सामंत कुमारों के साथ जाता है तो मंदाकिनी गीत के माध्यम से उन्हें प्रेरित करती है। अंत में चंद्रगुप्त यह निर्णय लेता है कि वह ध्रुवस्वामिनी के साथ स्त्री के वेश में पालकी में बैठकर शक शिविर में जाएंगे जाएंगे। तो मंदाकिनी अपने गीतों के माध्यम से उन्हें प्रेरित करते हुए कहती है, पैरों के नीचे जलधर हो बिजली से उनका खेल चले, पैरों के नीचे जलधर हो बिजली से उनका खेल चले, संकीर्ण कगारों के नीचे शत शत झरने बेमेल चले। और इसकी मैं व्याख्या नहीं करूंगा, सिर्फ आपको अर्थ बता देता हूं शब्दों के। जलधर मतलब होता है बादल या समुद्र, कगार मतलब होता है नदी का ऊंचा किनारा, और संकीर्ण मतलब होता है सकराया तंग।
जैसे नदी दो किनारों के कगारों के बीच से बहती चली जाती है, वैसे इन्होंने यहाँ पर लिखा है। चंद्रगुप्त राष्ट्र का सजग प्रहरी है। प्रहरी मतलब होता है गार्ड, जो सजग मतलब जो हमेशा सजग रहता है, जो जागते रहता है। तो चंद्रगुप्त क्या है? राष्ट्र का सजग प्रहरी है और वह कुल मर्यादा की रक्षा के लिए अपने प्राणों की परवाह न करते हुए शक दुर्ग में ध्रुवस्वामिनी के साथ जाने को तत्पर हो जाता है एवं अपने शौर्य का परिचय देकर शकराज को मार देता है। उसके पराक्रम का पुरस्कार ही उसे राष्ट्र का कर्णधार बनाकर प्रदान किया जाता है। तो चंद्रगुप्त क्या है? राष्ट्र का सजग प्रहरी है, राष्ट्र का रक्षक है और वह अपने कुल की मर्यादा की रक्षा के लिए अपने जान की परवाह नहीं करते हुए भी, अपने प्राणों की परवाह नहीं करते हुए भी वह कहाँ चला जाता है? ध्रुवस्वामिनी के साथ शकराज के पास चला जाता है और शकराज की अपनी वीरता और पराक्रम से, अपने शौर्य से शकराज की हत्या कर देता है। और जब यह ऐसा कर देता है तो राष्ट्र उसे पुरस्कार प्रदान करता है, समाज उसे पुरस्कृत करता है, उसे अपने शासक के रूप में स्वीकार कर लेता है। तो चंद्रगुप्त क्या है? राष्ट्र का शासक बन जाता है और ध्रुवस्वामिनी के साथ वह विवाह कर लेता है। उक्त विवेचन के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि ध्रुवस्वामिनी नाटक में प्रसाद जी ने सांस्कृतिक मूल्यों के साथ साथ राष्ट्रीयता को भी अभिव्यक्ति दी है। मतलब इस नाटक के माध्यम से जयशंकर प्रसाद ने न केवल हमारे कल्चरल वैल्यूज, शौर्य, पराक्रम, है ना, नीति, सच्चाई, ईमानदारी, इन सबको मूर्त रूप प्रदान किया है, बल्कि राष्ट्रीयता की भावना को भी अपनी अभिव्यक्ति प्रदान की है। यह नाटक परतंत्र भारत के नवयुवकों एवं नवयुवतियों के लिए निश्चय ही प्रेरणादायक रहा होगा। क्योंकि उस समय भारत परतंत्र था, इसलिए आजाद नहीं था, इसलिए उस समय के जो नवयुवक और नवयुवतियां जिन्होंने इसको पढ़ा होगा, इस नाटक को, निश्चित रूप से राष्ट्र के लिए, राष्ट्र की आजादी के लिए अपने प्राणों का उत्सर्ग करने के लिए प्रेरित हुए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, और इसका पीडीएफ मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। मेरे जितने भी एपिसोड हैं उनमें आपको पीडीएफ का लिंक वहां पर दिया हुआ है। यदि नहीं दिया है तो आप मुझे बता दीजिए, मैं आपको तुरंत डाल दूंगा। और यदि मेरा आज का एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखकर कमेंट करके जरूर बताएं। एक बात और कहना चाहूंगा कि मैंने जानकारी सिर्फ संक्षेप में दी है आपको। आपको अपना टेक्स्ट बुक को पढ़ना बहुत जरूरी है और उत्तर को अच्छे से तैयार करना बहुत ही जरूरी है परीक्षा के दृष्टिकोण से। पिछले पांच सालों में जो भी प्रश्न आए हुए हैं उनको आपको अच्छे तरह से तैयार करना चाहिए, चाहे आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो। कुछ छात्रों को यह लगता है कि मेरे सारे एपिसोड्स केवल ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के छात्रों के लिए हैं, तो मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, चाहे आप यूजीसी नेट या फिर स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट सेट की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप संघ लोक सेवा यूपीएससी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप राज्य लोक सेवा आयोग पीएससी और पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, तब भी यह नोट्स आपके काम आएंगे। और इसलिए मेरे लेक्चर्स आप जरूर ध्यान से सुने, ध्यान से अटेंड करें और मेरे नोट्स का लाभ उठाएं। साथ में ये नोट्स पर्याप्त नहीं है, आपको और किताबों को पढ़ना पड़ेगा और कुछ जोड़ना और कुछ घटाना पड़ेगा, तो आपको अपना परिश्रम भी करना पड़ेगा, क्योंकि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरा आज का एपिसोड आपको कैसा लगा। धन्यवाद।